क्वेश्चन में क्या है? Train with 72 kilometre per hour speed crosses a stationary pole in 35 second. तो किसमें क्या है? train की स्पीड क्या दी है? 72 किलोमीटर पर आवर दी है और वो एक स्टेशनरी पोल को क्या करती है? 35 सेकेंड्स में क्या करती है? क्रॉस करती है। तो how much time does it takes to cross a 1.1 kilometre long bridge? ठीक है, तो आपको बताना क्या है कि कितना समय लगेगा उस train को जब 1.1 किलोमीटर ब्रिज को क्रॉस करेगी। देखिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका बड़ा सिंपल है। आप सबसे पहले क्या करिए, train की क्या करिए, लेंथ फाइंड कर लीजिए। तो आपको पता है स्पीड इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। ठीक है, तो डिस्टेंस इक्वल टू क्या हो जाएगा, स्पीड इंटू टाइम होगा। तो स्पीड क्या है, 72 है। इसको करिए क्या मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट। तो क्या करना है आपको, फाइव अपॉन क्या करना है, एट्टीन इंटू करना है। ठीक है, और टाइम कितना लेती है, थर्टी फाइव सेकेंड लेती है किसी स्टेशनरी पोल को क्रॉस करने में। अब करिए इसको सॉल्व, तो कितना हो जाएगा, नाइन टू जा कितना होता है आपका एट्टीन, ठीक है, और ये कितना होता है नाइन एट जा, ठीक है, नाइन एट जा कितना होता है सेवेंटी टू होता है, टू वन जा टू और टू फोर जा, ठीक है, फोर फाइव जा कितना होता है ट्वेंटी, ठीक है। अब इसको इंटू करेंगे इसके साथ तो कितना हो जाएगा, इसका इंटू करेंगे तो फाइव टू जा कितना होता है टेन, ठीक है, वन कैरी टू थ्री जा सिक्स और प्लस वन तो सेवन, तो सेवन हंड्रेड मीटर क्या आ गई आपकी train की लंबाई आ गई। अब क्या पूछ रहा है आपसे, कितना समय लेगी train उस ब्रिज को क्रॉस करने में। ठीक है, तो टाइम इक्वल टू क्या, डिस्टेंस, डिस्टेंस क्या होगी, train की लंबाई प्लस क्या होगी, ब्रिज की लंबाई, ठीक है, क्या होगी, ब्रिज की लेंथ होगी, ठीक है, अपॉन क्या होगी, स्पीड, ठीक है, स्पीड होगी, होगी स्पीड। बस इसको सॉल्व कर दीजिए। train की लंबाई क्या निकाल ली अपन ने, सात सौ, ठीक है। इसके बाद आपकी ब्रिज की क्या दी है, वन पॉइंट वन दी, इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, वन पॉइंट वन दी तो कितनी हो जाएगी, हो जाएगी आपकी एक सौ ग्यारह, ठीक है, ग्यारह सौ क्या हो जाएगी आपकी मीटर हो जाएगी। और स्पीड क्या थी आपकी, स्पीड वही थी सेवेंटी टू, तो बस कुछ नहीं करना है आपको, सेवेंटी टू इंटू करिए के फाइव पॉइंट एटीन, ठीक है, तो वन जा, सॉरी कितना हो जाएगा टू जा, ठीक है, और एट जा, और ये क्या, क्या हो जाएगा वन जा और फोर जा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो कितना आ गया ट्वेंटी। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो कितना आएगा आपका, आपका कितना आएगा अठारह सौ, ठीक है, अपॉन क्या हो जाएगा ट्वेंटी, जीरो से क्या होगा जीरो कैंसिल, ठीक है, वन जा और नाइन जा, तो कितना आ गया आपका नाइन्टी, तो नाइन्टी सेकेंड्स आ गया। ओके, नाइन्टी सेकेंड्स आ गया, बट आपसे पूछा है क्या मिनट में, तो नाइन्टी सेकेंड आ गया, तो कितना हो जाएगा नाइन्टी सेकेंड इक्वल टू कितना हो जाएगा, मतलब कि एक मिनट वन पॉइंट फाइव मिनट क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो वन पॉइंट फाइव मिनट्स क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ओके।